सिलेक्शन प्रोसेस क्या होना चाहिए, क्योंकि इतने सारे प्लान्स हैं, कभी-कभी कंफ्यूजन ही हो जाता है और आप अक्सर प्रीमियम एक क्राइटेरिया रहता है मोस्टली लोगों का कि जहाँ पे कम प्रीमियम देना पड़े वो शायद अच्छा है, लेकिन उसके अलावा और क्या बेंचमार्क्स हैं जिससे हम अपने लिए पॉलिसी सिलेक्ट कर सकें?
बिल्कुल पल्लवी, जैसे मैंने पहले कहा, आई थिंक प्लान पे आने से पहले अपनी ज़रूरतें ज़रूर समझें।
जी।
आ, सबसे पहले प्लान का कॉन्फ़िगरेशन समझें। आपको केवल टर्म चाहिए, टर्म के साथ क्रिटिकल इलनेस चाहिए, डिसेबिलिटी चाहिए। सबसे पहले अपनी ज़रूरतें सुनिश्चित कीजिए। उसके बाद वो ऑप्शंस किस पे मिल रहा है, किस प्राइस पे मिल रहा है, उस कंपनी का क्लेम सेटलमेंट रेशियो क्या है, सर्विस लेवल्स कैसे हैं। काफ़ी एक्सपर्ट्स अवेलेबल है मार्केट में, आप उनसे थोड़ी सी राय ले सकते हैं, आपको ऑनलाइन भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ये जो चीज़ें हैं वो आप देख के एक प्लान ले सकते हैं। आ, बाकी जहाँ तक मेन क्राइटेरिया की बात आई, जैसे क्लेम सेटलमेंट रेशियो है, आप देखेंगे कि जो भी बड़े प्लेयर्स हैं टर्म Insurance में, मैक्स हो गया, एचडीएफसी हो गया, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल हो गया, एगॉन हो गया, इन सब की ही क्लेम सेटलमेंट रेशियो करीबन पचानवे परसेंट या उसके इर्द गिर्द है। तो ऐसा नहीं है कि एक कंपनी की बहुत ज़्यादा है, एक कंपनी की बहुत कम है।
हम्म।
आपको ये लेके चलना ही पड़ेगा कि सारी कंपनियां क्लेम रोकने में नहीं इंटरेस्टेड हैं।
हम्म हम्म।
एक चीज़ का ख्याल ज़रूर रखिए, जब भी आप अपना फॉर्म भरिए बिल्कुल सही भरिए, खुद भरिए, खुद अपनी निगरानी में भरवाइए।
राइट।
अगर आप खुद नहीं भर पा रहे हैं, एक एक डिटेल ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि क्लेम सेटलमेंट का कंपनी की इंटेंट या पैसे देने के इंटेंट से इतना नाता नहीं है जितना आपने अगर कोई गलत इन्फॉर्मेशन की है और वो बाद में सब उभर के बाहर आती है उससे है।
जी। राइट।
तो ज़रूर ये इंश्योर कीजिए कि आपकी सारी डिटेल्स करेक्ट हों। अगर गलती से कोई गलती हो गई है तो एंडोर्समेंट का एक प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस को जल्दी से जल्दी पूरा कीजिए।
हम्म हम्म हम्म।
उस चीज़ में कभी भी लापरवाही मत कीजिए। और आई और मुझे नहीं लगता कि क्लेम सेटलमेंट में कहीं ज़्यादा इशू आना चाहिए।
राइट, लेकिन आई थिंक आशीष, मैंने कहीं पढ़ा था शायद 90 प्लस जिनका क्लेम सेटलमेंट रेशियो उन्हीं कंपनीज को चूज किया जाना चाहिए। तो आ, क्योंकि आपको काफी ज्यादा जानकारी होगी इस विषय पे, मोस्टली कंपनीज का एवरेज का क्लेम सेटलमेंट क्या है जिन जिन कंपनीज का हमने अभी जिक्र किया?
देखिए, जैसे मैंने आपसे बात की, मैक्स लाइफ हो गया, एचडीएफसी हो गया, एगॉन हो गया, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल हो गया, इन सभी का करीबन 90 से भी काफ़ी अधिक है, पचानवे परसेंट के करीब है।
हम्म हम्म। ओके, ऑलराइट।
तो बहुत ही रेयर केस होता है कि ये क्लेम होता है और वो मान मान्यनीय नहीं होता कंपनी के द्वारा।
जी जी, राइट।
ये ज़्यादातर तभी होता है, जैसा मैंने कहा, कि आपने कोई डिटेल गलत भरी है, इनकम्प्लीट भरी है।
हम्म हम्म। जी। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी Insurance जो धारक है, पॉलिसी धारक है, उसकी भी है कि वो सही इंफॉर्मेशन दे और कोई भी बात ना छुपाए, क्लियरली सारा फॉर्म भरे और जैसा कि आपने कहा या तो अपने सामने भरवाया जाए या फिर खुद भरें।
आ, पे
आ, मैं चाहूंगी आपसे आप हेल्थ Insurance के भी कुछ फायदे बताएं, वो भी क्विकली हमारे सभी दर्शकों को।
आ, बिल्कुल, देखिए, हेल्थ का सभी जानते हैं कि हेल्थ का खर्चा सालों साल आ, बहुत गुना बढ़ रहा है।
जी।
आ, जो बेसिक पॉलिसी आपको कई बार कंपनी से मिलती है वो शायद आपके लिए पूरी ना पड़े।
हम्म।
आ, अगर आपकी फैमिली में हिस्ट्री है, जैसे कि कैंसर मैंने कहा, हाई ब्लड प्रेशर, कोई भी ऐसी हो जो आपको होने के काफ़ी अच्छे चांसेस हैं, तो कहीं ना कहीं आपको वो प्लान रिव्यू करना चाहिए।
जी।
जब आपकी फैमिली बढ़ती है, जैसे आपने पहले भी कहा था कि बुज़ुर्गों का आपके ऊपर वो होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी, इन सभी स्थिति में आपको प्लान्स देखने चाहिए।
हम्म। राइट। हम्म।
अलग हेल्थ इंडस्ट्री में जैसे कि टर्म मैंने कहा था कि काफ़ी सिंपल है, काफ़ी एक दो तीन कॉन्फ़िगरेशंस है जिनका आपको ध्यान रखना है। हेल्थ में काफ़ी कॉन्फ़िगरेशंस आ जाती हैं, तो अपनी अगेन ज़रूरतें सुनिश्चित कीजिए, बुजुर्गों के हिसाब से लेना है अपने।
ओके। हम्म। लेकिन जहाँ तक ज़रूरत की बात है आशीष, जैसे टर्म प्लान के बारे में हम काफ़ी चर्चा कर चुके हैं। वैसे एक थंब रूल है नॉर्मली कि टेन टू ट्वेल्व टाइम्स आपके एनुअल इनकम का होना चाहिए, या फिर आपके ऊपर कोई लोन है, कोई लाइबिलिटी है तो उसको भी आप ऐड करके देख लें। जब मेडिकल Insurance की बात होती है तो कवर का सिलेक्शन कैसे हो कि अपनी एनुअल इनकम के हिसाब से हम कैलकुलेट करें या हमारी जो फैमिली मेम्बर्स है उनका साइज यानी कितने मेम्बर्स है फैमिली के अंदर या फिर उनकी एज, उसमें कवर कैसे डिसाइड होगा?
जी बिल्कुल, देखिए आपकी इनकम कुछ भी हो, जब आप अस्पताल जाएंगे तो आपका बिल उतना ही आएगा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल राइट।
टर्म में क्या होता है कि आपकी आपकी लाइफस्टाइल, आप जिस तरीके से जीते हैं, जितना घर लेते हैं, जो कौन सी गाड़ी चलाते हैं, कितना आपका महीने का खर्चा है, आपकी सब वो कहीं ना कहीं इनकम के साथ रिलेट हो जाता है।
जी। हम्म।
हेल्थ में ऐसा नहीं होता। हेल्थ जब आप हॉस्पिटल जाएंगे तो वो बिल उतना ही आएगा, आप चाहे दस लाख कमा रहे हो चाहे पचास लाख कमा रहे हो।
हम्म। जी।
तो जो आपने दूसरी बात कही वो ज़्यादा माननीय है। अपनी फैमिली को देखिए, फैमिली की हिस्ट्री को देखिए, फैमिली के साइज़ को देखिए, इंडिविजुअल्स को देखिए, उस हिसाब से प्लान्स लीजिए।
करेक्ट। जी।
एक लीजिए, उसको ब्रेक कीजिए मल्टीपल में सही बेनिफिट्स के लिए, बिकॉज ऐसा नहीं होगा कि एक प्लान में सारे बेनिफिट्स हैं।
राइट।
तो जैसे मैंने कहा कि अगर आपके बुजुर्ग हैं, शायद उनके लिए एक अलग प्लान लेना आपके लिए बेटर है, अपने परिवार के लिए एक अलग प्लान लेना बेटर है, फैमिली फ्लोटर के ऑप्शंस आते हैं।
हम्म।
ये सब मिला मिलू के आपको एक एक्सपर्ट से बात करनी चाहिए और उसी हिसाब से अपना प्लान सुनिश्चित करना चाहिए।
जी जी। एंड दो अहम बातें आपने बताई। एक तो ये कि हर इंडिविजुअल की ज़रूरत अलग हो सकती है, उसके लिए प्लान अलग होगा, यानी कि कोई भी प्लान लेने से पहले, चाहे आप हेल्थ Insurance लेने जा रहे हैं या आप टर्म प्लान लेने जा रहे हैं, आप अपनी ज़रूरत देखें और उसके अकॉर्डिंग प्लानिंग करें। और जैसे आपने कहा कि हर पड़ाव पे आपकी ज़रूरतें बढ़ती हैं, बदलाव आते हैं लाइफस्टाइल के अंदर भी, उसके अकॉर्डिंग आपको अपना प्लान चुनना चाहिए। कई ऑप्शंस आज हमने इस कार्यक्रम के दौरान बताया अपने दर्शकों को कि अगर एक करोड़ तक का प्लान आप लेते हैं अलग अलग उम्र में तो आपको प्लान किस तरह के पड़ेंगे और ऑनलाइन प्लान लेना एक अच्छा विकल्प हो सकता है। चलिए आशीष, शुक्रिया आपका कीमती समय देने के लिए और इस पर चर्चा करने के लिए।
धन्यवाद पल्लवी।
फिलहाल Money Guru में इतना ही, लेकिन कल फिर लौटेंगे एक नए टॉपिक के साथ। दीजिए इजाजत, नमस्कार।